नमस्कार, आप देख रहे हैं Akhbar Jagat. pakistaan के प्रधानमंत्री imran khan पागलपन की कगार पर पहुंच गए हैं, ऐसा कहना है pakistaan के मीडिया चैनल्स और वहां के प्रवक्ताओं का। कल पाकिस्तानी मीडिया चैनल के एक प्रवक्ता ने यहां तक कहा कि kashmir को हारने के बाद और international level पर हर तरफ से लताड़ पड़ने के बाद imran khan का दिमागी तवाजुन गड़बड़ा गया है, जिसकी वजह से वह बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। कल imran khan ने अपने राष्ट्र को संबोधित करते हुए कहा था कि भारत और pakistaan के बीच हालात yudh की कगार पर पहुंच गए हैं और दोनों देशों के पास parmanu hathiyar है। अगर yudh होता है तो इस तरह के हथियारों के इस्तेमाल से upmahadweep में विनाश के हालात बन जाएंगे। साथियों, उन्होंने यह ऐलान भी किया कि हर जुम्मे को pakistaan का हर बंदा आधे घंटे के लिए सारे काम रोककर बाहर निकलेगा और खड़ा हो जाएगा। शायद imran khan अभी तक contener politics से बाहर नहीं निकले हैं और अभी तक अपने आप को विपक्षी दल का neta ही समझ रहे हैं। अब जरा आप सोचिए कि जुम्मे के 12 बजने के साथ ही pakistaan में हर बंदा, भले ही वह fektri में काम करने वाला majdur हो, भले ही वह शासकीय कार्यालयों में काम करने वाले adhikari या neta gan जो अपनी कारों में सफर कर रहे हों, सभी लोग सारे काम छोड़कर बाहर सड़क पर खड़े हो जाएंगे। अरे भाई, इससे होगा क्या? सड़क पर खड़े होकर तुम लोग दिखाना क्या चाहते हो? जैसी भीख मांगने की आदत imran khan की पड़ गई है, वैसी ही आदत अपने mulk के सारे बांदिशों की डालना चाहते हैं। अब तो सिर्फ यही हालात रह गए। कल विपक्ष दल के बिलावल bhutto का बयान भी सामने आया, जब उसने यह कहा कि imran khan sansad में खड़ा होकर तो बड़ी-बड़ी बातें बोलता है, लेकिन modi के सामने उसकी चू भी नहीं निकलती। उसके बाद उसने यह भी कहा कि पहले तो pakistaan का agenta यह होता था कि srinagar तक कैसे पहुंचेंगे, और अब इसके बाद जब modi ने kashmir पर पूरी तरह से कब्जा कर लिया है, अब agenta यह होने लगा कि POK को कैसे बचाएंगे। बिलावल bhutto का यह कहना काफी हद तक सही भी है, क्योंकि जब नरेंद्र modi kashmir में कूच की तैयारी कर रहे थे, उस वक्त जनाब imran khan साहब america के पास जाकर डोनाल्ड ट्रंप के सामने गिड़गिड़ा रहे थे कि चौधरी साहब हमें बचा लो। लेकिन चौधरी डोनाल्ड ट्रंप उस वक्त कुछ देर के लिए तो उनके झांसे में आ गए। उन्होंने बयान दे दिया था कि america भारत और pakistaan के बीच तीसरा पक्ष बनने के लिए तैयार है। लेकिन जैसे जैसे modi जी की कूटनीति कार्रवाई उनके सामने आती गई, तो आखिर में उन्हें भी यही कहना पड़ा कि भैया हम तो कहीं के चौधरी नहीं हैं, आप तो modi जी से ही निपट लो, क्योंकि modi जी ने पेरिस में अभी तो हाथ में हाथ मारा है और वह भी इतनी जोर से कि पूरी रात हाथ झंझनाता रहा। अगली बार अगर तुम लोगों के चक्कर में पड़ा तो ये modi पता नहीं मेरे साथ क्या करेगा।
लगता है ट्रंप की यह बात सुनकर इमरान खान साहब के दिमाग के रहे बचे पेज भी ढीले हो गए हैं और स्क्रू कहीं पर गिर गए हैं। तभी तो वह इतनी बहकी बहकी बातें करने लगे हैं कि उनके अपने लोगों को ही यह शक होने लगा है कि इमरान खान साहब पागलपन की कगार पर पहुंच गए हैं। रिपोर्ट Akhbar Jagat.